पूनी कमरे से बहार कैसे गया यह पता नहीं चलता है मतलब मरने वाले के अलावा कमरे में और कोई नहीं है और खून भी किया गया होता है अब खूनी कमरे से बाहर कैसे गया ये पता नहीं चलता है और जारत तर तो ये भी बताना मुश्किल हो जाता है कि खून कैसे किया गया ये वाला जो केस था, इसमें कुछ ऐसा हुआ कि एक लाश है, लाश के पास कुछ लोग थे, खुन चाकू से क्या गया ये तो साब दिख रहा है, मगर चाकू कमरे में कहीं दिखने रहा है, ना कोई कमरे से बाहर गया, ना ही कोई अंदर आ रहा है, फिर भी चाकू गायब हो जब खुन हुआ, उस पक थोड़ी देर के लिए लाइट चली गी थी, लाइट के जाने और आने के बीच में ही, खुन भी हो गया और शाकू भी गायब हो गया, लाग सर मारा, पर पता ही नहीं चला कि ये सब हुआ कैसे, वहाँ जो लोग खड़े थे, वो तो यही कि अब पूछे तो पूछे किस से, जिवारों से, आखिर में वही किया, वो चाकू कहा गया, इसका जवाब कमरे ने दिया, देखिए, आप लोग अगा, अज़ अब लोग भी, अगर मीटिंग रखनी है तो एक दिन पहले बता देना चाहिए ना? एक गंडे पहले फोन कर रे का क्या मतलब है? अरे उसने खुद हमें थोड़ी देर पहले फोन किया था, कह रहा था कि कुछ अरज़ए इसलिए मीटिंग आज ही रखनी होगी, इस आज की मीटिंग सिर्फ बीजनेस मीटिंग नहीं है, इसका संबंध जिंदगी और मौत से है क्या हो गया तुम्हें? और कितनी दर से पी रहो? अरे पीने मीने की बात नहीं यार विक्रम कुछ अजीब-जीब सी बाते कर रहा है, तुम थोड़ी देर पहले आते तो देखते कितना बदल गया है विक्रम हाँ, ऐसा अलगता था जैसे उसने कोई आत्मावे करा देख लिए वाके? हाँ, रात बारा बज़े कुछ बताने वाला है वे बारा बज़े क्यों? बताने कुछ आत्माओं के महुरत के बारे में बात कर रहा था जिस बात का मुझे इंदजार था वो मुझे पता चल गया है कौनसी बात? वो तुम नहीं समझोगे बिजनेस की बात है? जब तुम्हारी आत्माओं उपर वाली आत्माओं के साथ मिल जाती है तो सारे संबन और सारे बिजनेस सब यकों जाते है लेकिन बारा बज़े क्यों? किसी आत्मा के आने का मोहरत है क्या बारा बज़े? हा? खुदी देख ले ना? विक्रम, मुझे इन आत्माओं आत्माओं के चकर से डर लगता है बारा बजने में अब कुछ ही मिनट रह गया है आज की इस मीटिंग के बाद हम सब की जिंदगियां बदल जाएगी हमें शामें शाके लिए अही सुनो बाबुल देखो अगले एक घंटे तक यहां इस कमरे में कोई नहीं आना जाहिए तुम भी नहीं समझे? जी सर्थ और हाँ वो प्रमोद आये तो उसे जरूर अंदर आने देना और तुम सब लोग बाहर रहना? जी सर्थ और वो ड्राइवर को खास कहना कि वो यहां आना की कोशिश ना करें ठीके तुम जाओ थे खरिया तू ना अंदर बिल्कुल नहीं जाना अच्छा? दारू के साथ वहां और भी कुछ है गया? है ना बहुत कुछ यार थोड़ी दारू हमारे लिए भी किसकाले वहां से मुझे ऐसी सुंसान जगर में बहुत डर लगता है थोड़ी दारू प्रेट में जाएगी ना तो कोई आत्मा वा आत्मा पास नहीं आएगी तू भी ना पीने के नए नए बहाने ढूनता रहता है नहीं यार मुझे आत्मा उसे वाकई में बहुत डर लगता है कभी-कभी अंधिरे में मुझे चीक सुनाई देती है वह गुए ही होती है पधाने यह प्रमूद भी कहा रह जाता है रह बार काम के वकती गायभ हो जाता है विक्रम प्रमूद को बुल को बलाने की कोशिश कर रहे है पारबार मुझे कछ ठीक नहीं लग राहे आपर आपके जाने एक कुछ बहुत बुरा होने वाला ही हाँ याद, एक तो स्विकरण को कुछ हो गया है और अब तो अब तो ये बंगला भी बहुत दरावना सा लग रहा है पर मैने तो सुनाए कि आतमाहीं सिर्फ अंधेरी में आती? सिर्फ सुना ही है ना, देखा तो नहीं है ना हाँ फ्रेंड्स, एक एट पेग हो जाए एक और? ओके हाँ, कम, कम शेरवस अरे, लाइट केसे जलीगे? कहीं आत्माना आजाए विशाल, विशाल तरह पास लाइटर है के? लाइटर, देखता हूं, लाइटर अरे, बबूल, बबूल जिरा टोष्ट लाइटर क्या हुआ? यह चीक हैसी यह चीका कौन? विक्रम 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 खुण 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 हो गया हमारे विक्रम साफ का खुण कर दिया C.I.D. C.I.D. को बलाओ है? यह ब्यूरों में आवाज कैसी? पता नहीं सिर, अजीब सी आवाज है हम भी यहीं सोच रहें कि है क्या खुण खुण ब्यूरों में ऐसी आवाज पहले तो कभी नी सुनी हाँ सर, ब्यूरों में किसी ने बॉम लगा दिया होगा सर यही एक पुचा था दुश्मन तो बहुत है C.I.D. के सर किसी ने सोचा होगा उडा दो ब्यूरों को खुण ने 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 यह बॉम नहीं है यह बॉम्बा है दया अवा दिस तरफ सरी सर देखो देखो दर सर लगता है कोई जानवर आया है ब्यूरों में हाँ खातरनाक लगता है सर यह भगवान फ्रेटक्स फ्रेटक्स सर अरे सर आपने काः था right- Skill ऑर वाले पे नजर रखने के भिए सर तो, कुछ मिला? कुछ नहीं मिला सर, सुबह आके यहाँ सो गया ए रुक जा मेरी वाइफ का फोन है? हलो, हाँ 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 खून जब विक्रम का खून हो था तब आप लोग असपास ही खड़े थे राइट? जी जी हम लोग चीर्स कर रहे थे चीर्स मतलब ग्लास से जी हाँ जी हाँ चाहती में महा रहा है चाहकू काफी बड़ा गाँ है? चाहकू काफी बड़ा हो गाँ जी कही आसपास होना चाहिए सर पूरा कमरा देख मारा सर चाहकू कहीं पे नहीं है कमरे में अचूद सब लोग तारू पीने की तैयारी कर रहे थे मतलब विक्रम आपसे एक देड़ फीट की दूरी पे खड़ा जा जी हाँ फिर भी आपको मालूम नहीं है कि खून किस ने किया यह भी सर यह लोग विक्रम के साथ में खड़े थे सर जब खून हुआ मगर इनोंने खून को नहीं देखा आव को नहीं देखा आप लोगट में सर उसी वक दो मिनिट के लिए लाइट चले गे थे लाइट चली गई थे जी हां सर यह झाले गे थेया किसीने J isn'tpщее आफ कर दिए ताकि को कि आजिए सखे है यह क्या कह रहे है सर आप इकरम तो हमारा दोस्ता बिजनेस पार्टनर भला मुझे पाव खून क्यों करेंगे सर इंको पदा भी नहीं चला कब खूनों में चलेगा इने ब्यूर लेकी चलेंगे सब पता चलेगा पचा एक बात बताईए जब खून हुआ तो कोई बाहर से कंपर यहां राया था जी नी सिरौं कर correct गया नहीं सब कमाल है कि ना को यहां से बाहर गया ना कोई बाहर से वांदर आया is अ कोर कम्रे के अनदर अने जाने का सिर एक दर्वाजा है तो फिर यह खोनी गया तो गया कहा है अब जीद घर के सारे खिड़किया यह दर्वाज आंदर से बंद है तो नी बहार से नी आया है खोनी इनी तीनों में से कोई एक है तो फिर मुर्डर वेपन कहा है चुपा के रखा है इन लोगों ने सर इन लोगों ने शराब में खून मिला कर पिया है सर यहां पर जरूर कुछ जाजू टोना हुआ है सर इन लोगों ने खून पिया है खून खून है तो सही किलास में क्या हुआ क्या यहां पर रहें सर वो विक्रम कुछ आत्माओं की बाते कर रहा था ना सर लेडी गदा नहीं है सब चाकू भी इनी लोगों में से किसी ने छुपाया सब तुम तुम गहां थे जिस्वा फून वा थे हम लोग बाहर यहीं पेते साफ फिर दभी अचानक बेजिली चली गए हम दोनों तौच लेकर अंदर भागे तो देखा की विक्रम साब जमीन पर मरे पड़े हुए वो चाकू कहां भी शुपा है हां चाकू हमने कोई चाकू वाक यहां कहीं छुपाद होगे हमने हमने विक्रम साब का नमक खाया है हम मर जाएंगे मगर उनके साथ गढ़्दारी कभी नहीं करेंगे जी साफ इन तीनों में से किसी नों खून किया है हमने तो फॉन करके आपको बुलाया साहर तुमने फॉन किया तौश वो बेडरूम से कर देखा देखा देखो चाकु कहीं यहां तो नहीं छुपा के रखा हूँ है भुजी अजीद शाकु तो नहीं है पर यह चिट है इसमें लिखा हुआ है प्रमोट को कॉल करो अजिंटली यह प्रमोट कॉन है मैं विक्रम साहब का खास आदमी रुपय पैसे का कोई भी मामला हो तो विक्रम साहब उससे पूछे बिना कोई भी कदम नहीं उठाते थे अज कि मिटिंग में वो भी आने वाला था पर आया नहीं वो आने वाला था मंगर आया नहीं परमोट का नंबर या एड़िस नहीं नहीं भी क्रमोट अज़े पर दो नहीं है। एकांगरो, उन तीनों से पुछो, प्रमोत का नमबर। भॉस खूम किसी चाकू से किया गया है। यार यह तो हमें भी मालू में सावन के गए। पूरी बात तो सुर लो पहले। क्या है बताओ। फूल के जख्म की लंबाई धा इंच है। अगर घाउ धा इंच का है, तो इसका मतलब है चाकू कम से कम छे इंच लंबा होना चाहिए। यही प्राबलम है बास। आओ बताता हूँ। यह देखो, अगर यह चाकू ऊपर से धाई इंच चोड़ा है, तो जैसा तुमने कहा इस चाकू की लंबाई छे इंच होनी चाहिए। और यह चाकू ऐसा होना चाहिए। तो क्या वाकी इसी तरह की चाकू से मारा है। नहीं, यही तो प्राबलम है। अगर इस तरह के चाकू से मारा गया होता, तो चाकू यहां से लगके पीछे से निकल जाए। मतलब बाड़ी के आरपार। इजैक्ली, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो फिर खुन हुआ कैसे। क्या चाकू शरीर के अंदर तेड़ा गुजगया। बस, यह कुछ और चक्कर है। यह चाकू सीधा ही नहीं। यह कुछ अजीब तरीके का चाकू है। लेकिन यह चाकू इतनी जल्दी कमरे से गायप कैसे हो गया। यह रभी जी तब ऐसी टेड़ी बेड़ी बात हैं मुझसे मत पूछा तरुगा। मैं सिर्फ वो बता सकता हूँ जो मुझे घाव में से मिली है। डॉक्टर साब कुछ और पता चला। एक तो यह के चाकू सीधा नहीं था। एड़ा था। और। दूसरी चीज है एक केमिकल। केमिकल। यानि चाकू के साथ साथ केमिकल से मारा है। अब क्या हुआ है पता नहीं है। मारा तो इससे चाकू से ही गया है। लेकिन होनी ने इस घाव में एक अजीब किस्म का केमिकल डाल दिया। है कौन सा केमिकल है। वो आभी नहीं बता है। तो डॉक्टर तारिका से पूछ लेते हैं। वो तो केमिकल के एक्सपर्ट है। सब बदा देती है। तुनलिया। बिल्खुल सही कह रहा है। अब दिखे ना सार, अगर जरा सा भी शक है तो किसी जानकार आदमी, I mean किसी जानकार लेडी से पूछ लेना चाहिए। है कहां डाक्टर तारिका दिखाई नहीं दे रही है। दूसरी लेब में गई है। केमिकल का पता लगाने के लिए किसी और जानकार से। अब जो भी हो, वो पता लगाई लेए। वो जब तक आती है। अगर आपकी पर्मिशन हो, तो मैं यहां कुछ बताओं। क्यों ने, प्लीस। थैंक यू। बस, जिस किसम का केमिकल हमें इस जख्मे से मिला है। ठीक वैसा ही केमिकल हमें उस ग्लास में से मिला है जिसमें तारू है। यह क्या कहने डॉक्टर साब? यह देखे सर, यह नया चक्र चला दिया है इन्होंने। यार सारूं कि किस चीज का बदला ले रहे हो। अभी जी इतनी डॉक्टर तारीका की तारीफ की इसलिए है। इसे भी साब उस ग्लास में केमिकल मैंने नहीं रखा है। वो उस ग्लास में पहले से है। एक ही किस्म का केमिकल जखम में भी और उस ग्लास में भी जिसमें दारू है। तबोर, यह बताओ विक्रम मरने से पहले तुम्हें बार बार फोन क्यों कर रहा था। पता नहीं सर। अरे पता नहीं कैसे। कुछ तो बात होगी। झब कोई अदमी माने से पहले किजी को फोन करता है तो उस आदमी का उसकी मौत के साथ कोई ना कोई कर्षन होता है। जे सर, मैं तो केवल विक्रम साब के बिजनेस का हिसाब कितब देख्ता था। वाकिया और कोई बात नहीं सर। विक्रम तुम्हारा इंदुदार कर रहा था और इसलिए वो तुम्हें बार बार खुन कर रहा था तुम्हें मालूम था विक्रम की जान ख़त्रे में फिर भी तुम आ गया निए वो इसलिए थाया क्योंकि उसके खुन में इसका भी हाथ है इसमें भी साथ दिया है, इसे मालूम था कि वहाँ पर विक्रम का खून होने वाला था वह एक्चली मेरे पिदाजी की तबियत अचानक खराब हो गए थी और मुझे उन्हें डॉक्टर के पास ले जाना पड़ा इसलिए मैं वहाँ नहीं जा पाया सब अगर तुमने विक्रम का फोन उठाय क्यों मेरे मोबाईल की बैटरी ओफ हो गए थी पिदाजी की तबियत अचानक खराब गए थी बहान अच्छे बना लेते तुम अ बहाना नहीं है सर मैं सची बात बूल रहा हूं जब विक्रम का खून हुआ तब उसके तीनों के तीनों पार्टनर्स उसके साथ में थे इसका मतलब है उन तीनों में से किसी ने खून किया या पिर उन तीनों ने मिलकर किया यह बताओ उन चारों का अपसमे रिष्टा कैसे था को साथ पार्टनर और एक दुसरे को बहुत अच्छे तरह से समझ ते भीकरम की मौथ से सब से जादा फायदा किसे ओने माला था सभी को फायदा होने माला था क्योंकि हर फॉआ की हरो आ वह क्या है पता सब देक्रम नोर सांग के कोई अवलाद नहीं थी और उन्होंने कोई वसियत भी नहीं करके रखी ती इसलिए उनकी मौत के बाद सारा का सारा पैसा उनके पार्टनर्स को ही मिलने वाला था तो जैसे ये विक्रम के मौत हो जाती उन तीनों के तीनों पार्टनर्स के पेट में उसका पैसा चला जाता इसका मतलब एंटीनों ने विक्रम का मिलकर खून किया और उनका साथ दिया इसने इस प्रमोथ ने आसां के जल्दी से बताओ वो केमिकल कौन सा है जो दारू के ग्लास में भी मिला है और चाको के गाउं में भी मुझसे क्या पूछते हो ए अब जीद से पूछो यह बताएगा अठी कि तुम्हें मालूम था तुम्हें था तुम्हें पताया था कि अरे यार बात को पेट में दबा के बैखे हो वाँ सारू के साथ अब ऑचे कहाँ से पता होगा यह बिना बात के अपायमत भलाए यह साथ पातागी तो पता चल जाए गां अब आगे नो डॉक्टर तारीका कैसे कैसे पता चल गिया होगा है क्यो अब तक तो फोन भी कर लिया होगा तुमने अगे भी अधी अ यार दिया यह यप जदि से बता दो Chief मैं बता दो ενब विक्रम की खोन में जाइलो हिजी नाम का इक क्यमिकल मिला हुआ है Xyerapy? जाइलो फ़िजी उस दारू के गलास में और चाकू के घाऊं में गुसा कैसे है? Xy strikes ये एक क्यमिकल तो पीतल चांदी और तामवे की पॉलिश बनाने के काम में आता है पॉलिश बनाने में? जी हाँ, इस केमिकल को जब बाकी केमिकल के साथ मिलाते हैं तो पॉलिश जबर्दस बनती है ऐसी चमक आती है कि पूछिये मत अच्छा एक बात बताईए अगर गलती से किसी के पेट में ये केमिकल चला जाए तो तो क्या होगा? तो जादा कुछ नहीं होगा मतलब मौत नहीं हो सकती अरे नहीं सर, हमने आज तक नहीं सुना कि जायलो फिजी पी के कोई मरा हो इसका मतलब विक्रम की मौत केमिकल से नहीं होई है अब जी चाहे मौत केमिकल से ना हुई हो मगर केमिकल मिला तो है ना घाव में तावरू में इसका मतलब है इस केमिकल का विकरम की मौत से कोई ना कोई कनेक्शन है यह हाथ में यह कंएकर जरूर था वेड़ा एता हम एतान को जड़ाएं। इस घर में जितनी सारी कोपर की अबरास की चीज़े सब उठाओ अच्छी तरह से देखो उन चीजों को उच्छा को उसे में चुपाओगा अच्छी बाही से बाही सेटे लाहाई लु Mmm लुझते लुम लुमा बाहाई लुमा लुमादकर लुमादकर्गर्दकरी लुमादके लुम है जाए साफिया लुमादकर्ग 1-2-3-2- güधिया लुमादकरी यह फ्रेम ब्रास का बनावा है? Sir, यह बॉन हैंग में ब्रास से टाब है? Sir, यह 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 है यह वाल हैंगिंग, यह लैंपशेड, यह फोटो फ्रेम शायद उसीक्रिट वह थियार इन्ही चीजों में चुपा है और कुछ मिला ब्रास या कॉपर का? नहीं, Sir, और कोई चीज दिख नहीं है, Sir तांबे की या पीतल की पर इन सब चीजों से खून कैसे हो सता है, Sir? खून हुआ है, विवेक खून हुआ है और शायद इन सब चीजों से पर कैसे यह अब हमें पता लगाना पड़ेगा चार-चार लोग एक बंद कमरे में थे उन्हें से एक मर जाता है बाकी पचे तीन कहते हैं कि उन्हें मालूम नहीं क्या हुआ ऐसे कभी हो सकता है Sir, ना कोई कमरे से बाहर गया ना कोई कमरे के अंदर आया तो पर खूनी गया तो गया कहा Sir, खूनी उनी में से कोई है तीनों पार्टनर्स में से कोई है आपर दय वो है कौन? और फिर वो चाकू? वो का है? Sir, बच्पन में मेरी माँ ने कहा था कि जब कभी पता ना चले कि कैसे हुआ ये सब तो समझ लेना चाहिए कि क्या समझ लेना चाहिए? अब छोड़िये, sir ए फ्रेडी, बताना होगा तो में बता बताो क्या समझ जाए? Sir, अगर मैं कुछ बोल दूँगा तो ये लोग असने लगेंगे अच्छ, ठीक, ठीक है हम लोग दीवार के तरफ मूँ करके आसले देखा, sir मेरे मूँ से बात निकली नहीं और यहां हसी के फवारे चुट रहे को हासा? ये ये हसी Sir, वो तो मूँ पे मच्छर काटा था इसलिए मेरा मूँ ऐसा हो गया पड़ी, छोड़ो ये क्या कह रहता तो? Sir, ये सारा काम वेंपायर ने किया है वेंपायर? हाँ, sir खून पीने वाली आत्माओं ने किया है, sir Sir, ये साब बक्वास है अच्छा, बक्वास है? Sir, मैं वीवेक की टांगों के बीच में से निकल जाओगा अगर में जूट बोला तो अरे, sir, मेरी टांगों के बीच इतनी जगे है इने कि आप Sir, ये चारों लोग बंद कम्रे में बेटके आत्माओं की पूजा कर रहे थे Sir, ये आपको कैसे है मालो? बता उस ग्लास में खुन कहा से आया वो अब वो अब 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 वैसे sir, फ्रेडी की बातों में दम तो है वो ग्लास में खुन आया तो आया कहा से मगर sir, वो चाकू वहां कैसे आया? ये बात फ्रेडी सब तो बता ही नहीं रहे अब अब विवेक, वो चाकू यही कही इनी चीजों में है इनी चीजों में सर, छे इंच लंबा और धाइन चोड़ा चाकू इन सब चीजों में कैसे आ सकता है ये ही तो मैं कह रहा हूं वो चाकू इनी चीजों में है एक एक चीज को अच्छी तरह से देता अब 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 यह तो इन तो इन खुंजल का टुक्डा लगता है अब सर लगता है सर इन छोटी छोटी चीजों को मिला के कोई चाकू जैसी चीज बनाई गई विर्कून होने के बाद अंधेरे में इसके टुक्ले टुक्ले करके वापस घर में चपा दिया गया अब जीत इस विक्रम के ड्राइवर से पता करते हैं पता करते हैं यह सारी चीजें विक्रम ने लाई कहां से इने पहचानते हैं इने पहचानते हैं तर शायद यह विक्रम किसी को मारना चाहता हूँ और इसे पहले कि वैसा कुछ कर सके किसी ने उसी का खुंकर कि एक बात बता हूँ यह सब सामान उन्होंने कब खरीदा था यही करीब कोई दो साल से विक्रम साब को ऐसे सामान खरीने का बहुत शौक था तुम जानते हो कहां जी हाँ पता है साब यही काला रोड पर दुकान है आप कहे तो में लेके चलता हूँ आपर ठीक है अभी जी लेए चलो इसे यह सब यही हो दुकान है इकरम सब सारा समान यही से खरीदे साब वादी जा है वो एसे जी हम लोग CID से हैं CID, CID भी पुराना समान खरीदने लगी नए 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 अब जड़ा यह देखो यह समान आपके दुकान का है का यह यह मेरे दुकान का नहीं है जूट जूट मत बोलो यह सारा समान विकरम सबने यही से खरीद आता हूँ मैं मेरे दुकान का समान अच्छी तरह पहचानता हूँ यह मेरे दुकान का नहीं है अच्छा यह फोटो फ्रेम देखो क्या यह भी तुम्हारे दुकान की नहीं है यह लगता है मेरे दुकान का है जरा दिखाएए नहीं नहीं सर ये मेरे दुकान का नहीं देखो ये हाना बंद करो एक जवाब दो जूट बोलने की कोशिश मत करो समझे सर मेरी हर एक चीज पर इस तरह का निशान लगा होता है ये फोटो फ्रेम में वो निशान नहीं है मतलब ये नकली है नकली जर ये जूट बोल रहा है सर, विक्रम साब ने सारा समान यही से खरीदा था सर, मुझे अच्छी तरह से याद है मैं कह रहा हूना ये मेरा नहीं है, मैं जूट क्यों बोलूँगा, मेरा नहीं है मतलब नहीं है ये बात तलग है सर, कि ये मेरे समान जैसा है ओहो किसी ने चोरी से तुम्हारे सामान का कॉपी किया और क्या सर वहीं सब जगह चोर भरेवे हैं मतलब सर किसी ने विक्रम के घर से वह अस्प्री वाली फोटो फ्रेम निकाली और उसकी जगह पे ठीक वैसे ही दिखने वाली ये नकली फोटो फ्रेम रख दी है न अगर ऐस है तो विक्रम के खून से इन चीजों का कोई ने कोई कनेक्शन होगा खून है आप ज़रा देखो इन सामान में कुछ गरबढ़ है क्या सर एक बात बताओं किसी को बोलेंगे तो नहीं है जोना भट्टे में मुरारी नाम का एक दुकान दार है नकली माल बनाने में नंबर अच्छा तो तुम्हारे सभी सामान का डुप्लिकेट वही बनाता है क्या मुरारी लाल ही है जो मेरे समान की सबसे ज़्यादा नकल करता है एकां इस मुरारी लाल की दुकान ऊसमेजा झाल अश्षा आइस, आए साब, कुछ इंपोर्टेट चाहिए सब सबस्ते यह सब और ईटालियान जयपनेज और हिंदुस्तानी भी एक चीज चाहिए थी पता नहीं आपके पास है की नहीं अरे साब भोलो तो सौही सब मुरारी लाल मुरारी लाल चाहिए आप मुरारी लाल तो महीं हूँ साप असली या नकली हरे साब असली है साप असली तो भी रिसे पैचानते हो के ये तुमारी दुकान का इटाम है नहीं साब ये मेरी दुकान का नहीं है और ये ये तुमारी दुकान का नहीं है और ये ये नहीं साम ये भी नहीं है आई या नहीं हाँ आप लोग हो कोन साब जी हम लोग सी आईडी से हैं सच सच बताएंगे तो बच जाएंगे मुरा रिलाल जी मैं क्यों जूट बोलूगा साब मैं अभी थोड़ी धेर में आता हूं टॉलेट लगी है जोड़ से एक बटाएंगे इसका दंदाभी मही गरता हूं तो ये सारी चीजा तुमने भनाई है हासा मैं नहीं बेचे किसे बेचे था तुमने ये सारा समान नहीं मैं कोई आदमी था और वह इन सभी आइटम के फोटो दिखाएं और बोले खिक, डुब्लिकेट ऐसे ही बनाना, और बनाने के लिए मुझे पचासजा रुपे भी दिये अच्छा सजार, वस आदमी को दुबारा देखोंगे तो पैचान लोगे? हाँ, हाँ साब, मैं पैचान ओगा, पैचान ओगा, मैं पैचान ओगा पेड़ी कीसे देखो? लइस साब, यह 19 यह लइस साब, यह भी नहीं यह था? हाँ साब, यही है व आदमी तुमा मैं पुरा यकिन है, यही वो आदमी? हाँ साब, इसनों ही मुझे पैसे दिये दें, यही वादमी आप लोग यहाँ पर हैं? आप लोग अब लोग अब लोग अब लोग विकरम के खोनी का कुछ पता चला क्या है? हाँ कुछ पता तो चला है अच्छा है कौन कौन है वो इसे पैचानते हो? पर विय फॉब टु Absol cambria यहий अच्छा रभडर ब्लोएskin out अच्छा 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 अच्छार्च रभड या इसे पैचानते हैं? यह वह। इसे क्ल Sh whip मने कह घ होए अखिर आपकड़र आपनों कॉछे देखाना क्या चाहते हैं?! तो समझ भी नी आ रहा? समझ भी नी आ रहा? वीरो चलो, वह अच्छे चुंकि समझ वापस आ जाती है, जाला एक हाथ नहीं लगा नगाना हाथ नहीं लगाना मैं अपने बखीर को पोन करगे तुम से केस कर दूगा केस कर दूगे है? हम चार बिजनिस पार्टनर्स थे बिजनिस में से मैंने पंदरा करो रुपे का खपला कर दिया चुरा लिये मैंने पंदरा करो रुपे और उसके बाद इस चोरी के बारे में किसी तरह विकरम को बता चल गया और उसने हम चारों पार्टनस को अपने बंगले बे बुलाया लेकिन प्रमोद में उससे पहले ही मुझे बता दिया था कि विक्रम उन सब के सामने मेरा भांडा फोड़ने वाला है हो यह प्रमोद भी तुमारे साथ मिला हुआ था हां हां मैंने उसे एक करो रुपया देकर पहले ही उसका मूँ बंद कर दिया था और वो चाको वो चाको तुम अंदर कैसे लेकर गये हैं कैसे चुपाया था उसे कहां पर बंद के अ कर आदर के लाद समय थैना वाला है वो मैंने मैंने मुरारी लाल से डुपलिकेट समान बनवा लिया था और उसी में खंजर छुपा दिया था चार टुकड़े करके ए दो ए अब बताओ इस बीच का चौथा हिस्सा वो का है? वो मुझे याद नहीं है क्यो याद नहीं है? मैं भूल गया हूँगा? बताता है यह नहीं हाँ? कहा तो से की याद नहीं है बेटो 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 नहीं बेडू हमाँ बेडू हमाँ बेडू हो ते फिरसे मारेगा बेडू हमाँ यह यह कर रहा है क्या कर रहा है? यह रहा यह रहा वो चौथा पीस वो तो बिक्रम का खून करते ही यह चारो हिस्से अपनी अपनी जेगा छुपा दिये इतना तेज दिमाग अगर किसी अच्छे काम में लगाते तो तुमारा ही फायदा होता अब यह तो फासी होगी या पर जिंदगी पर जेर और उस फासी के रसी के भी चार टुकडे कर देना और बाद में छुपा भी देना है कर देना